सो हे गाइस, स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Mr. Dkay में। एंड आज हम जिसके बारे में डिस्कस करेंगे वह Adani Group. Adani Group के ऑल शेयर्स को लेकर डिस्कस करेंगे। सभी स्टॉक्स के रिगार्डिंग बड़ी बड़ी अपडेटें आज के दिन हमें देखने को मिली है। इन अपडेटों का क्या इफेक्ट पड़ेगा कल के दिन और क्यों हमें जो अभी Adani Group के शेयरों में परचेजिंग करनी चाहिए, क्योंकि Adani Group के रिलेटेड भी बहुत बड़ी बड़ी अपडेटें देखने को मिल रही हैं, आपको डिटेल में बताएंगे। तो चलो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देखोगे भी Adani Group की जो हमें जो ये अपडेट देखने को मिली है the economics time के ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिले। यहाँ पर आप देखोगे भी क्या अपडेट है। Adani Group के जो शेयर होल्डिंग्स फर्म है इसके अंदर हमें जो बहुत बड़ा चेंजेस देखने को मिला है भाई, बहुत बड़ा चेंज आया। क्या चेंज आया है चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर हम पहले डिस्कस करें थे अभी अडानी स्टॉक्स। आप देखोगे अभी हिंडनबर्ग की जो शॉर्ट सेलर थी अमेरिका थी, तो उसके द्वारा जब रिपोर्ट जारी की गई थी चौबीस जनवरी को, उसके बाद शेयरों में काफ़ी बड़ी करेक्शन आई। लगभग अस्सी परसेंट जो शेयर थे वो टूटे थे, जो हिंडनबर्ग ने बोला था। उसके बाद आप देखोगे भी आज के दिन हमें एक अपडेट आते नजर आई है और उस अपडेट में क्या बताया गया है, कोई बाहर का ही इन्वेस्टर्स है जिसके द्वारा ये बोला गया है कि जो हिंडनबर्ग ने रिपोर्ट जारी की थी अगेंस्ट Adani Group के, वो सही नहीं थी। जी हाँ, आपको दिखाते हैं क्या अपडेट है, फिर इसके बाद हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर क्या हमें जो अभी मूवमेंट्स आते नजर आएंगे आगे। तो यहाँ पर आप देखोगे ये अपडेट हमें आते नजर आई थी, हिंडनबर्ग की जो रिपोर्ट थी वो सही नहीं थी, ये बताया गया है। दिग्गज इन्वेस्टर ने कही ये बड़ी बात। तो चलिए आपको दिखा देते भी किसके द्वारा जो ना ये बड़ी बात कही गई थी। आपने देखा होगा अभी Adani Group के जो Adani Enterprises है ये एफपीओ लेकर आने वाली थी बीस हज़ार करोड़ का। जैसे ही ये अपडेट आई थी भाई, उसके बाद आप देखोगे तुरंत दो तीन दिन बाद ये बड़ी अपडेट आ गई कि भाई हिंडनबर्ग ने जो रिसर्च की थी उसके ऊपर जो ना बहुत बड़ा एक्शन देखने को मिला और उस स्टॉकों के अंदर जो ना बहुत बड़ी करेक्शन आई थी। तो जिसके कारण आप देखोगे एफपीओ भी अडानी जी के जो ना भी कैंसिल करना पड़ा। तो यहाँ से आप देखोगे भी किसने बोली है ये बड़ी बात, यहाँ पर आप देखोगे मोबियस ने ये बड़ी बात कही है, ठीक है, जो कि आप देखोगे भी मोबियस कैपिटल के संस्थापक है मार्क मोबियस, उन्होंने जो ना ये बड़ी बात बोली है कि हिंडनबर्ग की जो रिपोर्ट थी अडानी समूह को लेकर बढ़ा चढ़ाकर चिंताएं जाहिर की। उन्होंने कहा कि जो अडानी समूह है उसको लेकर Hindenburg Research ने जनवरी के अंदर जो रिपोर्ट जारी की उसे पूरी तरह से सही नहीं कहा जा सकता। मोबियस ने ये बहुत बड़ी बड़ी बातें बोली है भाई, अंग्रेजी अखबार को दिए हालिया इंटरव्यू में ये बातें कही है। तो चलिए अब देखते हैं भाई इन सभी स्टॉकों के रिगार्डिंग क्या अपडेट आई और हमें क्यों पैसा लगाना चाहिए। तो आप देखोगे भी ये हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद जैसे झटका लगा, LIC, बहुत बड़े बड़े इन्वेस्टर जो ना स्टॉक के अंदर बैठे हुए थे, ठीक है, तो उन सबको देखो बहुत बड़ा झटका लगा। बट इस जो गिरावट हुई थी इन्होंने ये मौका समझकर और बाइंग किया है। ठीक है, Adani स्टॉक्स में बहुत बड़े बड़े इन्वेस्टर्स ने बाइंग किया है, म्यूचुअल फंड्स ने बाइंग किया है। ठीक है, LIC ने इवन तो आप देखोगे और पैसा लगाया है इन शेयरों के अंदर, काफ़ी ज़्यादा विश्वास है। चलिए देखते भी किन किन शेयरों में कितनी क्या हमें जो है अभी सबसे पहले है एसीसी सीमेंट। एसीसी सीमेंट्स की अगर मैं बात करूँ तो एसीसी सीमेंट्स में आप देखोगे 2023 की मार्च तिमाही के अंदर सीमेंट निर्माता एसीसी में प्रमोटरों की होल्डिंग 56.69% हिस्सेदारी रही है। वहीं कंपनी में म्यूचुअल फंड्स की अगर बात करें तो 8.19%, पब्लिक की 13.57% और एफएफआईज की आप देखोगे 10.06% हमें हिस्सेदारी देखने को मिली है। वहीं आप देखोगे भाई अगर बात करें Adani Enterprises में, Adani Enterprises में आप देखोगे भी जो प्रमोटरों की होल्डिंग होल्डिंग रही है 69.23% और इसके अपोजिट आप देखोगे म्यूचुअल फंड्स ने 0.83% स्टेक है और जो पब्लिक के पास है 7.86% हमें स्टेक देखने को मिल रहा है और एफएफआईज के पास आप देखोगे 17.75% हिस्सेदारी, तो काफ़ी बड़ा स्टेक है। वहीं आप देखोगे भी Adani Green, Adani Green को लेकर एक और बड़ी अपडेट आई है कि इनके द्वारा आप देखोगे जो ऑपरेशनल कैपेसिटीज है उसके अंदर 49% इंक्रीज हमें देखने को मिला, 49% जंप आया है, समथिंग 8000 प्लस जो मेगावाट है वो वहाँ पर हमें जो है अभी इंक्रीज होते हुए नजर आया। काफ़ी बड़ी अपडेट आई है Adani Green के रिगार्डिंग, तो कल Adani Green में काफ़ी तेजी बनते नजर आएगी। Adani Green के साथ साथ आप प्रमोटर होल्डिंग आप देखोगे 57.26% है। वहीं आप देखोगे भी म्यूचुअल फंड्स ने यहाँ पर अपना जो स्टेक है वो इंक्रीज करते नजर आए हैं 0.12% और सार्वजनिक यानी पब्लिक की जो होल्डिंग है 24.16% है। एफएफआई के पास आप देखोगे 17.3 13% स्टेक हमें देखने को मिल रहा है। अडानी पोर्ट्स की अगर बात करें तो यहाँ पर आप देखोगे म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग की अगर बात करूँ तो लगभग 3.09% है और जो पब्लिक के पास है 7.95%, एफएफआई के पास आप देखोगे 17.99%। तो यहाँ पर जो ना अभी आप देखोगे जो Adani Group के ऑल शेयर्स है, Adani power आप देखोगे यहाँ पर एफएफआई ने अपना जो स्टेक है वो इंक्रीज के बजाय डिक्रीज किया। जो यहाँ पर जिसकी होल्डिंग हमें आते नजर आई है वो है म्यूचुअल फंड। म्यूचुअल फंड ने यहाँ पर आप देखोगे लगभग 0.01% स्टेक लिया है। तो Adani power, Adani port, Adani total gas सभी शेयरों के अंदर आप देखोगे बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़कर जो म्यूचुअल फंड्स है वहाँ पर जो हमें एंट्री लेते नजर आए हैं। तो यहाँ से इन शेयरों के अंदर काफ़ी शानदार तेजी बनने के चांसेस हैं। तो इन शेयरों में एक बेस्ट मौका है पैसा लगाने का और यहाँ से इन शेयरों में जो है एक खूंखार तेजी बनेगी ऊपर की तरफ। तो Adani Group के जितने भी स्टॉक्स हैं उन सभी के अंदर जो है एक काफ़ी शानदार तेजी बनने के चांसेस अब हमें देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि म्यूचुअल फंड्स जो है अभी यहाँ पर कोई हिस्सेदारी लेते नहीं है एनडीटीवी के अंदर, बट और स्टॉकों में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस रही है। तो ये बेस्ट मौका है इन शेयरों में पैसा लगाने का।
और यहाँ पर आप देखोगे Adani Transmission को लेकर अगर बात करें तो Adani Transmission को लेकर भी काफ़ी बड़ी अपडेट हमें देखने को मिली है। उसके ऊपर जो मैं कंप्लीट वीडियो लेकर आ चुका हूँ, वो भी आप लोग वॉच कर सकते हो। अगर यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर आपको बता देते हैं अभी सात हज़ार करोड़ डॉलर का जो अभी निवेश करेगी अब जो अभी आप देखोगे Adani Transmission ग्रीन एनर्जी के लिए, तो दो हज़ार सत्ताईस तक जो अभी ये प्रोजेक्ट चलेगा। तो काफ़ी बड़ा प्लान सामने आया था Adani Transmission को लेकर, सात हज़ार करोड़ डॉलर का जो ना निवेश होने जा रहा है। तो यहाँ से एक बेस्ट मौका होगा, आगे का जो प्लान है वो डिसाइड कर लिया गया है। और दो हज़ार सत्ताईस तक आप देखोगे सत्तर परसेंट जो इनका प्लान रहेगा, जो ये निर्भर रहेंगे वो आप देखोगे सुजलो इसके जो ग्रीन एनर्जी है इसके ऊपर। तो काफ़ी बड़ा जो ये अब डाटा हमें देखने को मिला आज के दिन। तो इन शेयरों के ऊपर जो है काफ़ी ज़्यादा अब जो ना अगले आने वाले टाइम में ये स्टॉक काफ़ी ज़्यादा फोकस में रहेंगे। तो इन शेयरों के ऊपर पैसा लगाना आई थिंक सबसे बेस्ट रहेगा। आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। And thank you for watching the video.